हम पिछले एक शताब्दी से आधुनिकता की दौड़ में लगे हुए हैं। मेरे मेरा प्रश्न है कि आधुनिकता के मायने क्या होना चाहिए और आधुनिकता और परंपरा में हमेशा विरोधाभास क्यों रहता है?
बहुत अच्छा सवाल आपने किया। आधुनिकता के मायने क्या होना चाहिए और परंपरा और आधुनिकता में विरोधाभास क्या है? वस्तुतः आधुनिक होने का मतलब कतई बुरा नहीं है। आधुनिक होने का मतलब है अप टू डेट बने रहना। वस्तुतः आज आधुनिक होने का मतलब है अंधानुकरण करके आज के फैशन के बहाव में बहना। पर संत कहते आधुनिकता का संबंध काल से नहीं है, समय के बहाव में बहना आधुनिकता नहीं है। आधुनिकता का संबंध काल से नहीं, आधुनिकता का संबंध काल की चेतना में है। देश काल की स्थितियों को समझते हुए भी अपने अंदर स्थिरता बनाए रखना और हर परिस्थितियों से जूझने की साधना और सामर्थ्य अपने भीतर विकसित करना सच्चे अर्थों में आधुनिक होना है। आजकल आधुनिक होने का मतलब है फटे कपड़े पहनना, छोटे कपड़े पहनना, ब्रांडेड कपड़े पहनना, लच्छेदार अंग्रेजी बोलना, लग्जरी गाड़ी में घूमना, महंगे गैजेट्स रखना। ये आधुनिक होने की वास्तविक पहचान नहीं है। ये लोग कहते हैं मॉडर्न है, ये गलत सोच। आधुनिक वो है जो हर पल अपने आप को अपडेट रखे, जो जीवन में हर पल अपने आप में निखार लाए, वो आधुनिक है। आपने कहा आधुनिकता और परंपरा में प्राय विरोधाभास क्यों होता है? न मैं आधुनिकता को गलत मानता हूं, न ही पूरी तरह परंपरा को सही मानता हूं। वो आधुनिकता गलत नहीं जो हमें आगे बढ़ने के लिए उत्साहित करे, हमारे जीवन में कुछ नया जोड़े, जो अद्यतन घटित हो। और वो परंपरा को मैं व्यर्थ मानता हूं जो हमें जड़ताक्रांत करे। पर मैं कहता हूं आप पारंपरिक भी ना बनिए, आधुनिक भी मत बनिए, मौलिक बन करके चलिए, जीवन में कोई कठिनाई नहीं होगी। मैं आधुनिकता का कतई विरोधी विरोधी नहीं, पर मैं कहता हूं आधुनिकता को अपनाना पर मौलिकता को सुरक्षित रखते हुए। पारंपरिक बनने की भी होड़ मत करना, मौलिक बनने का अपना ध्यान रखना। आज मुश्किल यही है कि मौलिकता हमसे छिटक कर दूर जा रही।